हेलो गाईज दिसी शोईकोत और गाईज आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ रियाल्मी की X2 Pro और Redmi K20 Pro के बार में और रियाल्मी का जो ये X2 Pro है ये कल ही चाइना में लाँच हो गया था यूरोप में भी लाँच हो गया था और अभी ये डिवाइस इंडिया में कब लाँच होगा वो अभी के टाइम में कॉन्फार्म हो चुका है November की 20th को मदब 20 November को ये डिवाइस इंडिया में लाँच होने वाला है Realme X2 Pro ये फ्लैक्शिप डिवाइस तो आज इस वीडियो में करने वाला हूँ कॉंपया Realme X2 Pro को Redmi K20 Pro से तो देखते हैं इस वीडियो में आपको पता लग जाएगे कि इन दोनों में से कॉंसा डिवाइस असली में प्रो एक डिवाइस से तो कॉंप्रिटली इस वीडियो को आप एक दम एंट आग देखते रहें तो विदाव रिश्निक उने मों टाइम एट स्टारड़ेट तो सबसे पहले शुरू करते हैं दिस्प्ले के बार में बोलकर तो यहाँ पर Realme X2 Pro में हमें 6.5 इंच का रिफ्रेश रेट वोले डिस्प्ले देखनी के लिए मिलता है वही अगर रेड्मी के 20 प्रो की बायत करे तो उसमें डिफॉल्ट 60 हर्स का ही मिलता है आप उप दा बॉक्स आप उसे ओभर क्लॉक भी कर सकते हैं 81 हर्स तक लेकिन वह अलग से आपको बूट डोडर अनलोग क करना परेगा रेड्मी के 20 प्रो में अगर आप लोग 81 हर्स अनलोग करना चाहते हो अबर क्लॉक करना होगा आपको लेकिन आउट अप दा बॉक्स हमें यहाँ पर 90 हर्स का डिस्प्ले देखनी के लिए एक टू प्रो में तो यहाँ पर डिस्प्ले के मामले में थोरा सा अगे है कि इस डिपास में हमें रेड्मी के 20 प्रो में हमें फॉप अप सेल्फी कैमरा में मतलब फूल विश्प्ले हमें यहाँ पर दएक टो प्रो की अगर बात करतो यहाँ पर हमें रहादा अच्छ नोच देखनी के लिए यही ज्यादा फ्यूचरिस्टिक लगता है तो इस बारे में थोरा सा पीछे है रियल्मी का X2 Pro क्योंकि इसमें हमें वाटरॉप नॉच मिलता है बागी गाइस अगर बात करें दोनों डिफाइस की बोग साइड में हमें गोडिलागरस 5 का प्रोटेक्शन देखने के लिए अच्छी बात है और यहाँ पर अगर प्रोसेजर की बात करें तो यहाँ पर जो प्रो में क्योंकि इसमें तो तो सिंबैशन देखने के लिए प्लस बाकि इस दोनोंद दिवाइस में हमें जीपी उसे मीदेखने के लिए मिलता है अर घुल्मी के सब अगर बात करें ना तो रियाद मेंतर रियल्मी 2 प्रोगा तो Realme X2 Pro 64GB वाला जो विरेंट है, 64GB वो जो 64GB है, वो है UFS 2.1 और बाकी जो 128GB, 256GB वाला विरेंट है, उसमें हमें UFS 3.0 का स्टोरेज मिलता है, तो यह अर भी बात करेंगे के बारे में तो यह आपर, कैमेरा के बारे में हमें थोड़ा सा बेटर कैमेरा देखने के लिए मिलत है, 8MB का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंज भी हमें यहाँ पर मिलता है, Realme X2 Pro में, Hot 2MB का एक डेप संजर भी यहाँ पर अबलेबल है, Realme X2 Pro में, और वही अगर K20 Pro की बात कर तो यहाँ पर 48MB का बेंद संजर है, 8MB का टेली फोटो लेंज है, 2X Optical Zoom के साथ, 13MB का एक वा यही बात करें, तो यही बात मुझे दोरा सा अच्छा नहीं लगा कि, Realme X2 Pro में, हमें पॉप अप सेल्फी दिस्प्ले देखने के लिए मिलता है, बागी का अगर सॉप्टर की बात करें तो यह पर दोनों डिवाइस में हमें Android 9 Pie देखने के लिए मिलता है, दोनों बात करें तो दोनों डिवाइस में हमें 4000 मिलिया एंपर का बैटरी देखने के लिए मिलता है, लेकिन में फंडा जो है वो है चार्जिंग में, तो यहापर Realme X2 Pro में हमें 50W का सुपर वुक चार्जिंग के लिए मिलता है, मतलब 50W का चार्जिंग के पासिटी, आपका जो यह जो फोन है Realme X2 Pro, यह 35 मिनिट में फुल चार्ज हो जाएगा, तो यही है बहुत ही तगरा बात जो मुझे लगा है, और वही अगर Redmi K20 Pro की बात करें तो उसमें आपको 27W का फार्जिंग के पासिटी सपोर्ट आपको देखने के लिए मिलता है, तो यह बात इसमें चार् और यहाँ पर Redmi K20 Pro में Bluetooth version 5.0 मिलता है, और यहाँ पर कोई पी NFC का सपोर्ट नहीं है, 3.5mm audio jack है, और दोनों device में ही हमें in-display fingerprints के आना देखने के लिए मिलता है, जो कि अच्छी बात है हम बहुत सकते हैं, और यहाँ पर Realme X2 Pro में हमें Dolby Atmos का भी सपोर्ट देखने के लिए और गाइस अगर प्राइजिंग की बात करना, यहाँ पर Redmi K20 Pro में अभी के टाइम में डाउन हो चुका है, तो इसका 6GB प्लस 128GB वाला variant है वह अभी के टाइम में मिल रहा है और 8GB प्लस 256GB वाला variant है वह हमें मिल रहा है अभी के टाइम में 31,000 की प्राइजिंग रेंच में, तो गाइस यहाँ पर Realme X2 Pro तो लाँच हो गया है और चाइना में उसका भी प्राइजिंग रिबील हो चुका है, तो इसका 6GB प्लस 64GB वाला variant का प्राइज है चाइना में वह है 26,000, जी हाँ 26,000, बहुत इकम प्राइज प्राइज पॉयंट है, और गाइस 8GB रहा है में 128GB जो प्राइजिंग निकल के आया है वह है 28,000 और जो अपर प्राइजिंग निकल के आया है वह है 32,000 लेंगे इस इंडिया में इसका प्राइजिंग क्या होगा यही है में बाद, तो मेरा जो एक्सपेक्टेशन है इसका जो 6GB प्लस 64GB वाला वाला है Realme X2 Pro का वह हमें इंड तो सबसे पहले मैं डेफिनेटली बोलूंगा Realme X2 Pro ही आगे है क्योंकि इसमें जो हमें डेफिनेटली जो डिस्प्ले है उसमें 90 हर्स का पैनल देखने के लिए मिलता है इस बात में आगे है Realme X2 Pro Redmi K20 Pro से जो इसका कैमेरा है वह भी हमें अप्ग्रेडर देखने के लिए मि तो guys Realme X2 Pro का यह सब जो चीज़े इनको अगर कॉंसिडर करें जो है डिस्प्ले, कैमेरा, चार्जिंग और पावर तो definitely Realme X2 Pro ही एक प्रो डिवाइस है और Redmi K20 Pro लेकिन guys एक बात मुझे अच्छा नहीं लगा है Realme X2 Pro का जो की है इसमें हमें नौच देखने के लिए मिलता ह बाखी guys अगर Realme X2 Pro का नौच को कॉंप्रोमाइस करें तो definitely यह जो डिवाइस है Realme X2 Pro यह definitely एक किलर डिवाइस है और यह definitely Redmi K20 Pro का किलर है मैं बोल सकता हूँ और guys अगर यह जो डिवाइस है Realme X2 Pro यह अगर सही प्राइजिंग रेंज में 28,000 की प्राइजिंग रेंज में इंडिया में लॉंच होता है तो definitely यह जो डिवाइस है मतलब 28,000 की रेंज में एक बेस्ट स्मार्टपून कहलाएगा बहुत ही अच्छा स्मार्टपून तो overall यही यह बाद मेरे opinion में यह जो Realme X2 Pro है यही असल में प्रो डिवाइस है ओवर Redmi K20 Pro और guys आप मुझे नीचे कॉमें सेक्श में ने जरूर बताना कि आप क्या सोचते हो इन दोनों डिवाइस में कौन सा डिवाइस आपको ज्यादा अच्छा लगा है आप मुझे जरू वीडियो पसंद आया होगा अगर आप कोई वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करना मत बोलना मेरा नमें श्रूर को बिलता हो आप से गोड़े एकसाइटिंग वीडियों आप तक के लिए जय हिंद बंद मातरों